हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Deepa's Kitchen Tadka में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सेहत का खजाना। इसे खाने से आपको ढेर सारे फायदे मिलेंगे, जैसे कि सर्दियों में पुराने से पुराना दर्द उठ जाता है, सर्वाइकल, घुटनों का दर्द, कमर दर्द, थकान, कमजोरी, माइग्रेन जैसी बीमारियों को दूर करता है, दिमाग को बनाता है तेज और ये हमारी स्किन के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। डायबिटीज, ब्लड प्रेशर को करता है कंट्रोल, जिनको खून की कमी होती है उनके लिए भी ये बहुत ज्यादा फायदेमंद है। तो हम इसे बिना चीनी बिना गुड़ के बना रहे हैं, तो इसे आप निश्चिंत होकर खा सकते हैं और जिनको डायबिटीज है उनके लिए तो ये बहुत ही फायदेमंद है। तो चलो फिर देर किस बात की, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसे आपको लेना कैसे है, तो फ्रेंड्स इसे आप एक चम्मच रोजाना दूध के साथ ले सकते हैं, आपको इससे बहुत फायदा मिलने वाला है। और इसका एक फायदा ये भी है कि आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधी कटोरी अखरोट, आधी कटोरी बादाम लेंगे, एक कटोरी ली है मखाना, आधी कटोरी मैंने ली है गोंद और आधी कटोरी ली है काजू और 200 ग्राम के करीब लिया है छुहारे। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप छुहारे की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पर ली है अलसी और आधी कटोरी मैंने नारियल को कद्दूकस करके लिया है। ये सूखी नारियल है जिसे हम खोपरा भी कहते हैं। और यहाँ मैंने एक चम्मच सौंठ का पाउडर लिया है और आधी चम्मच मैंने जायफल को कूट करके लिया है। और थोड़ी सी हम लेंगे फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर। और इसे तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है घी। तो गैस पर मैंने रखा है कढ़ाई और अब मखाने को हम कढ़ाई में डाल के भूनेंगे। तो हमें धीमी आंच पे मखाने को रोस्ट करना है क्रिस्पी होने तक। आप देख सकते हो मखाना रोस्ट हो गया है, तो इसे हम निकाल लेंगे। फिर हम डालेंगे इसमें अलसी। अलसी को भी हमें थोड़ा सा भूनना है। अलसी को रोस्ट करते टाइम पे इसे ढककर रोस्ट करें, ये भूनते टाइम पे बहुत ज्यादा उड़ती है, तो इस बात का आप ध्यान दें। और अब हम कढ़ाई में डालेंगे थोड़ी सी घी और अब इसमें डालना है हमें बादाम, काजू, अखरोट। तो साथ में इसे हम भून लेंगे। तो इसे हमें ज्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस एक से डेढ़ मिनट इसे रोस्ट कर लें। तो ये भी भूनकर तैयार हो गई है, तो अब इसे भी हम निकाल लेते हैं। और अब हम कढ़ाई में फिर से घी डालेंगे और इसमें हम गोंद को डाल देंगे और अब इसे हमें भूनना है। तो इन सब चीजों को भूनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगती है, फटाफट से ये भूनकर तैयार हो जाती है। तो अब गोंद भी हमारे भून चुके हैं, तो इसे भी हम निकाल लेंगे। तो इसे मैंने भून कर तैयार कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर लेंगे मिक्सर जार और मिक्सर जार में हम इसे डालकर पीसेंगे। तो इकट्ठा हमें इसे नहीं पीसना है, हम इसे दो बारी में पीसेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे छुहारे। छुहारे की मैंने बीज निकाल दी है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में मैंने तोड़ लिया है, इससे पीसने में आसानी होगी। अब यहाँ पर हम डालेंगे भुना हुआ चना और अब ढक्कन लगाकर हम इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए एक बारी मैंने पीसकर इसे तैयार कर लिया है। और अब जो बची हुई ड्राई फ्रूट्स है तो सभी हमें इसमें डाल देना है। और अब इसमें हम डाल देंगे सौंठ का पाउडर, इलायची पाउडर और जो नारियल है उसे भी हम इसमें डाल देंगे। अब ढक्कन लगाकर हम इसे पीस लेंगे। इसे मैंने पीस करके तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो। तो इसका फाइन पेस्ट नहीं बनता है, ये हल्का दरदरा ही रहता है। तो ये देखिए हमारा सेहत का खजाना बनकर हो गया है तैयार। तो इसे आप 1 चम्मच रोजाना दूध के साथ ले सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अभी तक मेरे वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है तो फटाफट से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और ऐसे ही मजेदार रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।